नमस्कार स्वेंट तो यहां पर एक बहुत बड़ा अपडेट आप सभी स्वेंट्स के लिए हैं आप सभी स्वेंट्स ही लगातार इंतजार करते जा रहे थे आप सभी के ओफिशल रिजल्ट का जो की UGC NET फरवरी मार्च 2023 में हुआ है तो यहां पर एक सभसे बड़ा अपडेट आप सभी के लिए हैं कि जैसे आप NET website पर जाते हैं तो नीचे की और archive question आपको देखनों मिलता है सबसे उपर आपको देखनों मिलता है declaration of result of July 2022 semester exams इस notice को जब आप देखते हैं तो यहां पर 5 April का यह notice है कि हमने swim का result है वो जारी कर दिया है अब यहां पर आप सोचेंगे कि swim के result से हमारा क्यार ने देना है तो swim का result अगर नों ने निकाला है तो इसका मतलब यह है कि result का जो processing है वो शुरू कर दिया है और जो इंतजार जो deserving candidates थे वो तो UGC net वाले थे तो ऐसे में जो swim के लिए अभी यहां पर score card जारी कर दिया गया है अब पूरी पूरी उमीद है यहां पर है कि कुछ देर बाद आपको आपका result भी देखने को मिल जाएगा यह एक बहुत ही important news आप सभी के लिए शेर की गई है NTA ने basically result का process जो है वो शुरू कर दिया है ऐसा समय में आ रहा है जिसके तहाँ तब कुछ देर में आपको भी आपका score card यानि की result देने वो मिल सकता है सबसे बहुत है आप तक information भचाईए इसके लिए चैनल को subscribe जरूर करके रखें वीडियो को लाइक भी जरूर करें इस वीडियो को देखने के सभी का बहुत बहुत धन्यवाद All the best